हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों आज का ये वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस ब्लॉग वीडियो में मैं आप लोगों को अपने ऑफिस का टूर कराने वाला हूं, जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख लिया होगा। दोस्तों आप में से काफी सारे लोग पूछ रहे थे कि भैया आप अपने स्टूडियो के अंदर क्या क्या इक्विपमेंट यूज करते हो ट्रेडिंग करने के लिए और यूट्यूब वीडियोस बनाने के लिए। अगर आप में से कुछ लोग वीडियो बनाना चाहते हैं, क्रिएटर बनना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप भी जानना चाहते हैं सारी चीजें तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखना इंटरेस्टिंग हो सकता है आप सभी के लिए। चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, सूरजपुर की एक छोटी सी गली में रूम नंबर 10 के अंदर मैं आप लोगों को अपना स्टूडियो दिखाता हूं। अब यहाँ पे देख पा रहे होगे एक हमारा Green Screen है जिसका यूज हम लोग बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए यूज करते हैं। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे वीडियोस बनाते हैं इस तरह से तो बैकग्राउंड को हम लोग रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे जनरली हम लोग शॉर्ट्स वगैरह क्रिएट करने के लिए यूज करते हैं। तो ये हो गया हमारा Green Screen का सेटअप। इसके अलावा हम लोग यहाँ पे एक चेयर यूज करते हैं जो कि पूरा 360 डिग्री रोटेट हो जाता है। इसके अलावा हमारे इस रूम में एक और खास चीज है जो कि वैक्यूम क्लीनर है। इसके थ्रू हम लोग पूरे रूम को अच्छे से क्लीन रखते हैं, साफ रख पाते हैं। और यहाँ पे इस रूम में कुछ खास नहीं है, तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे मेन रूम के अंदर एंटर करते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को अपना स्टूडियो दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो हमारा यहाँ पे एक कैमरा होता है जो कि यहाँ पर होता है, और जो मेन आप सीन देख पाते हो, लाइट ऑन कर लेते हैं ताकि आप लोगों को सारी चीजें अच्छे से दिखाई दे। तो वहां से सामने में कैमरा होता है, वहां से हम लोग इस तरह का सीन आप लोग देख पाते हो। लेकिन इसके बिहाइंड the scene क्या होते हैं, जैसे कि बैकग्राउंड में आप लोगों को क्या क्या चीजें नहीं दिखाई देती हैं, जैसे कि रिंग लाइट वगैरह, और क्या क्या चीजें हैं, कहाँ पे हम लोग एडिटिंग करते हैं, किस सॉफ्टवेयर के थ्रू एडिटिंग करते हैं, इसके अलावा किस तरह का हमारा पूरा का पूरा सेटअप होता है, सारी चीजें यहाँ पे हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए हमारा एक रिंग लाइट है जिसका हम लोग यूज तब करते हैं जब Green Screen के अंदर हम लोगों को क्या करना होता है, वहां पे वीडियोस बनाना होता है। तो यहाँ पे हम लोग मोबाइल लटका लेते हैं और रिंग लाइट ऑन कर लेते हैं, तो इससे हमारा Green Screen के अंदर काम आ जाता है। एक ही रिंग लाइट से वहां पे काम हो जाता है। इसके अलावा हम लोग इस रूम में दो रिंग लाइट का यूज करते हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। दोनों साइड से हम लोग यहाँ पे फोकस मारते हैं ताकि हमारे चेहरे के ऊपर अच्छे से लाइटिंग आए और क्लियर वीडियो बन पाए आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो रिंग लाइट हम लोग यूज करते हैं। बाकी यहाँ पे आप रिंग लाइट के अंदर क्या क्या कर सकते हो, देखिए इसके लाइट को बढ़ा सकते हो, इसके अलावा आप इसके कलर को भी चेंज कर सकते हो यहाँ से, राइट। इसके अलावा इसके हाइट वगैरह को भी आप इस तरह से एडजस्ट कर सकते हो। तो ये हमारा एक रिंग लाइट हो गया, ये और भी ऊपर की तरफ यहाँ से चला जाएगा। तो अभी हम लोग यहाँ पे ऊपर ऊपर नहीं करेंगे, जितना जरूरत रहता है उतना ही हम लोग यहाँ पे इसको एडजस्ट करके रखते हैं। इसके अलावा रिंग लाइट को इस तरफ से आप ऐसे एडजस्ट कर सकते हो। आपको यहाँ पे यूएसबी केबल भी मिल जाता है जिसके थ्रू आप यहाँ पे अपने मोबाइल फोन को चार्ज भी कर सकते हो अगर आप यहाँ पे मोबाइल फोन के थ्रू वीडियोस बना रहे हो तो। तो ये तो हो गई रिंग लाइट की बात जो कि हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं। ये हमारा मेन कैमरा है जो कि कैनन का M fifty mark to है और इसके अंदर हम लोग फिफ्टी एम एम का लेंस यूज करते हैं। अभी फिलहाल जितने भी रिसेंटली वीडियोस आप देखते हो वो सारे वीडियोस इसी कैमरे के थ्रू रिकॉर्ड होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा कैमरा। इसके अलावा ये हमारा डिजिटेक का एक Stand, जिसके ऊपर हमने इस कैमरे को माउंट करके रखा हुआ है। तो बाकी ये Stand काफ़ी अच्छा है, इसको पकड़ने वकड़ने का दिया हुआ है, हाइट वगैरह आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। इसको आप इस तरह से मोड़ भी सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं। डिजिटेक का ये हमारा Stand है जो कि लगभग पंद्रह सौ रुपये के आसपास ये हमारे को पड़ा हुआ था। इसके अलावा ये जो कैमरा है वो फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ पड़ा हुआ था। ये लेंसेज वगैरह हमने अलग से खरीदे हुए हैं। इसके अंदर जो बेसिक लेंस आता है वो अट्ठारह पचपन का आता है। ये वाला आप लैपटॉप देख पा रहे होगे, ये सैमसंग का है हमारा गैलेक्सी बुक थ्री थ्री सिक्सटी डिग्री, जो कि पूरा थ्री सिक्सटी रोटेट हो जाता है। साथ में आप लोगों को एस पेन भी मिलता है यहाँ पे। तो ये जब लैपटॉप मैंने लिया तो इस लैपटॉप के थ्रू कंटेंट बनाना काफी ज्यादा इजी हो गया। मतलब स्क्रीन पर ही समझाना है तो वो सारी चीजें मैं यहाँ पे पेन के थ्रू ही लिख पाता हूँ। इसके अलावा मैं यहाँ पे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ, इसको रोटेट वगैरह कर लेता हूँ। मतलब मल्टीटास्किंग के लिए ये लैपटॉप काफी अच्छा है, काफी यूजफुल है। इसके अलावा हमारा ये दो मोबाइल फोन हो जाता है जो कि ट्रेडिंग करते टाइम हमारे को काम आता है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे लैपटॉप के अंदर दो चार्ट ओपन करके रखे हुए, स्प्लिट करके हाफ हाफ स्क्रीन में। इसके अलावा ये हमारा एक मोबाइल फोन के अंदर हम लोग ऑप्शन चेन ओपन कर लेते हैं। इसके अलावा हम लोग एक मोबाइल फोन के अंदर ऑर्डर प्लेस करते हैं। तो ये काफी इजी हो जाता है चीजों को एक साथ मैनेज करना। मतलब यहाँ पे ऑप्शन चेन भी देख रहे हैं, ओआई डेटा भी देख रहे हैं, चार्ट्स भी देख रहे हैं, पेरेंट चार्ट और प्रीमियम का चार्ट। साथ में हम लोग यहाँ पे ऑर्डर को मैनेज कर पाते हैं। तो ज्यादा ईजी हम लोग यहाँ पे चीजों को मैनेज कर पाते हैं। इसके अलावा जो मेन फैक्टर होता है वीडियो क्रिएटर के लिए वो हमारा माइक होता है। मतलब हम लोग यहाँ पे दो माइक यूज किए हुए हैं। जैसे कि ये वाला माइक अभी हमारा जो साथ में रिकॉर्ड हो रहा है, क्योंकि इसको हम लोग ले करके नहीं घूम सकते ना, तो वीडियोस अगर इस तरह का बनाना होता है, कभी व्लॉग वगैरह करना हो गया या कभी घूम घाम के बनाना हो गया, तो उसके लिए वायरलेस माइक यूज हो जाता है। हालांकि इस माइक को हम लोग पहले यूज करते थे इसी तरह के वीडियोस बनाने के लिए, लेकिन अब हम लोग थोड़ा सा अपग्रेड कर लिए हैं, क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता होगा बिजनेस को ग्रो करना है तो उसके ऊपर थोड़ा इन्वेस्टमेंट भी तो करना पड़ेगा ना। तो ये हमने माइक ले लिया है जो कि माउनो का है। इसका मैं डिटेल आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर दे दूंगा, कौन सा माइक है, कितने का पड़ा है। ये लगभग चार हजार रुपए के आसपास पड़ा हुआ है। तो ये काफी अच्छा क्वालिटी दे देता है। इस माइक के अंदर इन सबको क्या क्या बोलते हैं वो नहीं पता, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छे से यहाँ पर सेटअप हो चुका है। इस माइक को हम लोग आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं, इस तरफ भी हम लोग रोटेट कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोग को अगर इस तरफ से रोटेट करना है, आगे बढ़ाना है, ऊपर नीचे करना है, तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये काफी इजी टू यूज हो जाता है अगर हम लोगों को टेबल के ऊपर यूज करना है, बनाना है वीडियोस और ऑडियो रिकॉर्ड करना है, तो अच्छी ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए ये भी यहाँ पे ऊपर में लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। और यहाँ पर इस तरह से ये लग जाता है। इसके अलावा यहाँ पे एक पॉप फिल्टर भी मिल जाता है जिसको हम लोग यूज नहीं करते हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पे इसको लगा करके इसको यूज करते हो तो ये पूरा का पूरा चेहरा ढक लेता है। इसको हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं अपने लैपटॉप के साथ में, और लैपटॉप में काफी अच्छा ऑडियो यहाँ पे निकाल करके दे देता है। इसकी जो केबल की लेंथ है वो काफी लंबी है, आप यहाँ पर देख सकते हो ये केबल यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ से निकल करके ये पूरे लैपटॉप में चला जाता है, जो कि टाइप ए केबल है। इसके अलावा ये हमारा आर्टिफिशियल एक पौधा है जिसको हम लोग यहाँ पे शोपीस के लिए रखे होते हैं टेबल के ऊपर। इसके अलावा इसको देख रहे होगे कि ये कितना प्यारा लग रहा है। तो ये जो आप लैपटॉप मैट देख पा रहे होगे, ये डार्क ब्लू है इधर और इधर पीला कलर का है, येलो कलर का। तो इसको आप दोनों तरफ से यूज कर सकते हो, काफी अच्छा प्रीमियम क्वालिटी है। तो ये हमने सारी चीजें Amazon से मंगाई हुई हैं। इसके अलावा हम लोग और भी देखते हैं, ये एक लैंप है जो कि काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है हमारे वीडियोस के अंदर। तो ये ब्लर में रहता है, काफी अच्छा लगता है। मतलब ये आरजीबी लाइट इसके अंदर हमने लगा करके रखा हुआ है। हालांकि यहाँ पे एक सिंगल लाइट व्हाइट कलर का लाइट यहाँ पे इसके अंदर मिलता है, लेकिन उस बल्ब को चेंज करके हमने यहाँ पे अलग से वायरिंग कर दिया पूरा और चेंज करके हमने यहाँ पे आरजीबी लाइट लगा दिया है। इसके अलावा हमने यहाँ पर भी एक आर्टिफिशियल प्लांट लगा करके रखा हुआ है, सो पीस अच्छा दिखता है इसके अंदर। इसके अलावा ये जो वुडन लुक है काफी अच्छा लगता है, मतलब इसको भी हमने Amazon से ही बाई किया हुआ है। यहाँ पे जितने भी चीजें मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ वो सारी चीजों का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उनको चेकआउट कर सकते हैं अगर आपको कोई चीज मंगाना हुआ तो। अब आप यहाँ पर देख सकते हो एक स्टैंड जो कि ये रेड कलर में दिखाई दे रहा है। ये स्टैंड मोबाइल फोन को रखने के लिए काफी अच्छा होता है, मतलब इस तरह से हम लोग इस साइड और इस साइड भी हम लोग मोबाइल फोन को स्टैंड कर सकते हैं, तो ये काफी ज्यादा यूजफुल हो जाता है। इसके अलावा आप यहाँ पे ये ब्लू कलर में देख सकते हो, ये स्ट्रिप लाइट है जो कि लोकल मार्केट से मैंने बाय किया हुआ है। हालांकि ये चीज आपको Amazon पर भी मिल जाता है, इसका भी लिंक मैं आप लोगों को कोशिश करूंगा कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूं। इसके अलावा ये कलर का भी हम लोगों को पिंक कलर का भी यहाँ पे एक स्ट्रिप लाइट मिल जाता है। तो दो कलर को हम लोग यूज करते हैं जिससे हमारा यहाँ पे बैकग्राउंड काफी अच्छा लुक देता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा का पूरा ये पूरा दीवार तो पहले व्हाइट है, इसके ऊपर ये जो लाइट पड़ता है तो ये काफी ज्यादा यहाँ पे लुक को एनहेंस कर देता है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को सिल्वर प्ले बटन दिखाई दे रहा है जो कि आप सभी की प्यार और सपोर्ट की वजह से ही मिल पाया है। तो यहाँ पर देख सकते हो न्यू स्टार बैच के नाम का एक चैनल था जो कि अभी चेंज होकर के sunil sahu गाइड के नाम से हो गया है। इसके अलावा एक और हमारा यहाँ पे sunil sahu के नाम से यहाँ पे मिला हुआ है सिल्वर प्ले बटन, और ये भी आप सभी की प्यार और सपोर्ट की वजह से भी हो पाया है। इसके अलावा यहाँ पे हमने एक घड़ी लगा करके रखा हुआ है ताकि हम लोग अगर यहाँ पे काम कर रहे हैं तो यहाँ पे टाइम भी देख सकें और यहाँ पे बैकग्राउंड को भी थोड़ा सा लुक को इनहेंस करता है। इसके अलावा यहाँ पे एक प्लांट है जो कि ओरिजिनल प्लांट है, ये आर्टिफिशियल प्लांट नहीं है। तो ये ओरिजिनल प्लांट आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको हमने यहाँ पर लगा करके रखा हुआ है, काफी अच्छा लुक यहाँ पर देता है। मार्केट के अंदर ये डेढ़ सौ दो सौ रुपए में ही आप लोगों को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे एक सीपीयू है और एक यहाँ पे मॉनिटर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। मॉनिटर को मैंने Amazon से बाय किया हुआ है। तो ये जो मॉनिटर है वो सैमसंग का है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये जो आप सीपीयू देख पा रहे होगे, ये सीपीयू मैंने लोकल मार्केट से ही बिल्ड कराया हुआ है। तो ये हमारा एक पूरा का पूरा सिस्टम हो गया जो कि एडिटिंग के लिए स्पेशली हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे एडिटिंग करते हैं। देखिए एडिटिंग के लिए हम लोग वंडर शेयर फिल्मोरा यूज करते हैं। अभी आप रिसेंटली में जितने भी 15-20 वीडियो देखे होंगे वो सारी चीजें हमने यहाँ पे वंडर शेयर फिल्मोरा के थ्रू ही किया हुआ है। तो यहाँ पे हमारा एडिटर साहब बैठे रहते हैं और यहाँ पे हम लोग एडिट करते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको बैकग्राउंड में एक स्ट्रिप लाइट दिखाई देगा जो कि आरजीबी में लाइट चेंज होता रहता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कंप्यूटर के बैकग्राउंड में, तो ये काफ़ी अच्छा खासा लुक दिखाई दे देता है। तो ये वाला है हमारा लाइट और इस लाइट को भी हमने Amazon से ही बाय किया हुआ है और इसके बैकग्राउंड में किस तरह से लगा हुआ है मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा पा रहा हूँ। तो इस तरह से आप भी इसको यूज कर सकते हो। और दोस्तों ये वाला जो वेबकैम है ये तब काम आता है जब ऑनलाइन कुछ एजुकेट करना होता है, जैसे जूम पर अगर क्लास लेना हो गया तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। मतलब ओबीएस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हुए हम लोग यहाँ पे इस कैमरे को यूज़ कर लेते हैं, तो ये काम आ जाता है यहाँ पे अपने डेस्कटॉप के ऊपर। इसके अलावा आप यहाँ पे माउस कीबोर्ड देख सकते हो जो कि पूरी तरह से वायर्ड है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को एक गूगल होम मिनी मिल जाता है जो कि मुझे अनअकैडमी की तरफ से मिला हुआ था। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक स्टैंड दिखाई दे रहा है जो कि हम लोग यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को खड़ा करने के लिए यूज़ करते हैं। और यहाँ पे एक एयरपोर्ट्स हो गया वायरलेस वाली, एक चश्मा हो गया जो कि एडिटिंग करते टाइम काम आता है। और यहाँ पे एक बोर्ड हो गया जहाँ पे हमारे सारे वायर्स यहाँ पे कनेक्टेड हैं। चार्जिंग वगैरह के लिए पूरा कनेक्शन यहाँ पे हमने बना करके रखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे एक बोर्ड का वायरलेस ये हमारा है हेडफोन, तो इस हेडफोन को यूज करते हैं जब हम लोग एडिटिंग कर रहे होते हैं। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पे काफी सारे केबल्स दिखाई दे रहे हैं, तो अलग अलग मोबाइल फोन, चार्जिंग ये सब के हैं, आप छोटे छोटे केबल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें यहाँ पे हमारा जो वायर वाला काम है वो पूरा का पूरा ये वाला टेबल हमारा संभाल लेता है। ये यूट्यूब की तरफ से एक सर्टिफिकेट है जो कि हंड्रेड के हमने सब्सक्राइबर्स माइलस्टोन कंप्लीट किया, तो जो हमारा सिल्वर प्ले बटन मिला हुआ था sunil sahu, उस चैनल के साथ में यहाँ पे हम लोगों को एक सर्टिफिकेट भी मिला हुआ है यूट्यूब की तरफ से। और यहाँ पे यूट्यूब के सीईओ का ओरिजिनल साइन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा हमारा ये वाला स्टैंड जो कि हम लोग पहले स्टार्टिंग में यूज करते थे जब हमारे पास पूरा कोई सेटअप नहीं था, तो स्टार्टिंग में हमने यहाँ पर इस वाले स्टैंड को यूज़ किया हुआ था जिसके अंदर हम लोग यहाँ पे मोबाइल लगा लेते थे और अपना वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देते थे। लेकिन अब हम लोग डिजिटेक का स्टैंड यूज़ करते हैं। इसके अलावा एक भाई यहाँ पर बैठे होते हैं जो कि यहाँ पे कुछ कुछ रिसर्च करना होता है, चैट जीपीटी वगैरह या कुछ कंटेंट खोजना खाजना होता है, तो उसके लिए यहाँ पर काम आ जाता है। और ये हमारा एक लैपटॉप है जो कि पुराना लैपटॉप है, पहले हम लोग इसी को यूज़ करते थे, मतलब सारा कंटेंट मैं इसी में बनाता था, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह इसी में करता था। लेकिन अब सैमसंग का गैलेक्सी बुक आ गया है तो अब उसी का यूज़ करता हूँ। ये हमारे लिए कंटेंट रिसर्च करने का काम करता है। काफ़ी टाइम हो गया, पुराना हो गया है, चार पाँच साल हो गए हैं। यहाँ पे भी आप लोग देख पा रहे होंगे कि एक यूट्यूब का एक सर्टिफिकेट है। यहाँ पे हमारा कैमरा का बैग है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को एक पॉजिटिव थिंक मिल जाता है, जैसे कि be positive, dream big, be kind, work hard, stay humble, keep smiling. तो इसको जब हम लोग देखते हैं तो कुछ एक पॉजिटिव वाइब मिलता है। तो एक भाई यहाँ पर बैठ सकते हैं जो कि ये पूरा का पूरा अभी टेबल खाली है, तो जल्दी हम लोग इसको भी फिल करेंगे। मतलब कोई ना कोई एक कंटेंट क्रिएटर हम लोग हायर करने के बारे में सोच रहे हैं, तो वो यहाँ पर भाई बैठ जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे हमारा टेबल के ऊपर कुछ नोट्स वगैरह रखे हुए हैं। इसके अलावा ये हमारा एक कूलर है, इस रूम के अंदर काफी ज्यादा गर्मी लगता है। ये हमारा एक व्हाइट बोर्ड है जिसके अंदर हम लोग यूज करते हैं। कोई भी अगर टॉपिक होता है जो कि हमारे माइंड के अंदर इंस्टेंट आ जाता है कि ये टॉपिक के ऊपर हम लोगों को वीडियोस करना है, तो वो टॉपिक हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। या फिर कुछ चीज रिमाइंडर करना होता है कि इस तारीख को हम लोगों को ये काम करना है या ये काम इतने तारीख तक होना चाहिए। जैसे कि गैलेक्सी बुक थ्री थ्री सिक्सटी डिग्री हमने यहाँ पे लिया हुआ है जो लैपटॉप, उसका जीएसटी क्लेम करना है तो जीएसटी हमने यहाँ पे लिख दिया है जीएसटी क्लेम। तो इस तरह से हम लोगों को रिमाइंड होता रहेगा। और यहाँ पे हमने एक गोल बना करके रखा हुआ है और अपने लिए रिवॉर्ड लिखा हुआ है कि 300 के सब्सक्राइबर जब कंप्लीट होगा तो हम लोग एक दिन मूवी देखने जाएंगे। 500 के जब होता है तो हम लोग एक मीटअप रखेंगे। इसके अलावा 1 मिलियन जब सब्सक्राइबर होगा तो हम लोग यहाँ पे एक इंडिया टूर करने वाले हैं जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो अपने लिए इस तरह से हमने माइलस्टोन भी सेट करके रखा हुआ है कि हमने इस माइलस्टोन को कंप्लीट करना है, इसके बाद हम लोगों को ये रिवॉर्ड मिलेगा। तो आई होप आप लोगों को ये स्टूडियो टूर अच्छा लगा होगा। और अगर आप इनमें से कोई भी इक्विपमेंट बाय करना चाहते हो तो उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको लगता है कि कोई चीज छूट गया है तो उसके बारे में भी नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उसके बारे में मैं आप लोगों को वहीं पर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।